नमस्कार दोस्तों, OCEAN Network में आपका स्वागत है। फर्स्ट फेज का मतदान हो चुका है 19 अपरेल को, सेकंड फेज का 26 अपरेल को होने जा रहा है। और इस 26 अपरेल के पॉल में वाइनाड भी है। जहां से राहुल गांधी 2019 के बाद अब दूसरी बार कॉंग्रिस की तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं। क्यों लड़ रहे हैं? ये तो आप हम अब पुरा देश जानता है। अमेठी में 2019 में इस मृती इरानी के सामने हार गए थे। चुनाव तो लड़े थे। लेकिन उन्हें इस बात का आभास था के अमेठी अब उनके लिए उनके परिवार के लिए सुरक्षित नहीं रह गई है। सो जो सबसे सुरक्षित सीट मानी जाती है कॉंग्रेस के लिहाज से तो केरल की वाइनाड से लड़े और जीत भी गए। परलिमेंट तो कम से कम पहुँच गए। अब ये जो 26 तारीक को वहाँ पर मतदान होना है उससे ठीक पहले कुछ ऐसी खबरे आ रही हैं जिन से ये पता चलता है कि अब राहुल गांदी के लिए और इस परिवार के लिए वाइनाड भी अभेद्य किला नहीं रह गया है। यानि उसमें भी सेंद लग सकती है। और यही वजह है कि बड़ी तेज चर्चें चल रही हैं कि राहुल गांदी वाइनाड के अलावा किसी और सीट से भी नामांकन दाखिल कर सकते हैं और चुनाव लड़ सकते हैं। वाइनाड भी अगर सुरक्षित नहीं रह गयी है जहां से वो करीब करीब 5 lakh के अंतर से जीते थे। रहुल गांदी का आकड़ा मेरे सामने है 2019 का 5 lakh से तो नहीं पर करीब करीब 4,30,000 से तो वो जीते ही थे। रहुल गांदी को 64.64 प्रतिशत वोट मिले थे। और साथ लाख साथ हजार वोट मिले थे जो CPI के खड़े थे सुनीर उनको दो लाख पच्छतर हजार मिले थे उस वाइनाड में भी इतने बड़े अंतर से जीत दर्ज करने के बावजूद अगर ये चर्चाएं चल निकली है किसाब वाइनाड भी अब उनके लिए सुरक्षित नहीं रह गया है और कोई और सीट तलाश की जा रही है तब तो सवाल तो खड़े होंगे और ये चर्चाएं क्यों शुरू हुई है क्योंकि परधान मंतरी नरेंदर मौदी ने एक तो इंटर्वियू में ये बात कही है और दूसरे उन्होंने एक रैली में ये बात कही है जरा सुनते हैं कि प्रधान मंतरी ने कहा क्या है कि इसको वाइदार में वोटिंग पुरा हो जाएगा ये सहाजादे के लिए एक और सुरक्षी सीख गोसित कर देंगे और कहीं और से फिर से लड़ाना पड़ेगा उनको क्योंकि उनके एलाइंस के साथी भी एक दूसरे को गालिया दे रहे ह करल आपने उनके साथी केरल के मुख्यमंत्री ने जो सहाजादे को सुनाई है मैं भी कभी ऐसी भाचा नहीं बोलता हूँ ऐसी भाचा बोली है उनका अब जैसे इन्हों ने अमेटी से भागना पड़ा अमेटी छोड़ा अब मान के चलिए वो वाइनाड भी छोड़ेंगे प्रदाफन मंत्री के इस बयान पर एक इंटर्विव में उनसे सवाल पूछा विया कि ये तो आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं कि राहूल गांधी अब वाइनाड में भी केरल में भी सुरक्षित नहीं है और वाइनाड में ये सुरक्षित क्यों है और कॉंग्रेस को इतनी वोट क्यों मिलती है आज इसका भी खुलासा करेंगे इस प्रोग्राम में तो प उत्तर से भाग करके दक्षिन में असरे लिया उनों थे वाइनार में निकल गए इस बार उनकी हलत यह है कि वो इंतजार कर रहे हैं कि जैसे ही 26 तारी को वाइनार का पोलिंग हो जाएगा वे किसी और सिट की गोशा उनके लिए होगी वो दूसरी सिट की तलास में यह पक्का खर्शुआ लिए रखिया मेरे सब्सक्राइए और एक बर होचना कि दिर पार्लमेंट में कि उनके बड़े बिड़े नेता अब लोगसावा लटने वाले नहीं है जाएंगे और मेरे कहने के एक महने के बाद उनके सबसे बड़े नेता को राज्सावा से आना पड़ा पराजे पहले से स्विकार कर लिया है जी परदान मंत्री कह रहे है कि इनों ने तो पराजे पहले से ही स्विकार कर लिया है और इसमें कोई मजाक की बात नहीं है परदान मंत्री ने ये बात क्यों कही है जरा समझने की और सोचने की जरूरत जिस दिन सोनिया गांधी ने राय ब्रेली से लोकसभा का चुनाव ना लड़ने का फैसला लिया और राजस्थान से राज्यसभा के लिए उन्होंने नोमिनेशन दाखिल कर दिया और राज्यसभा के लिए वो चुनी भी गई अब वो लोक सभा की सदस्ट नहीं रही, राज्य सभा की सदस्ट से हो गई और आगे से राज्य सभा में ही दिखाई देंगी, लोक सभा में नहीं ऐसी सीट लोग सभा की जहां से कौन-कौन नहीं चुने गए इंद्रा गांधी भी उनके पती फिरोज गांधी भी अरुन नहरु भी फिर सोनिया गांधी चुनी जाती रही वो सीट भी अब उनके लिए सुरक्षित नहीं बची है राइबरेली भी सुरक्षित नहीं है अमेठी से राहुल गांधी हार जाते हैं पचपन साथ हजार वोटों के अंतर से हार जाते हैं और दक्षिन में उनको शरण लेनी पड़ती है जाकर के वाइनाड में तो ऐसे में एक रॉंग मेसेज तो चला ही गया है और बलके मैं इसको रॉंग मेसेज भी नहीं कहूंगा मैं तो सही मेसेज कहूंगा कि चुकी अमेठी से 2019 में राहुल गांधी हार गए और 2024 सोनिया गांधी को लगा के अब मेरे लिए राइबरेली भी ऐसी सीट नहीं है जहां से मैं जीत सकती हूँ इसलिए उन्होंने राज सभा का यानि बैक पहले दिनों गाजयबाद में जब इनकी प्रेस कॉंफरेंस थी राहुल गांधी और अखलेश यादों की तो एक पत्रकार ने पड़ा चुबता हुआ सवाल राहुल गांधी से पूछ लिया उनसे कहा कि साब जो देश का प्रधान मंतरी बनना चाहते हैं वो तो गुजरा प्रधान मंतरी बनना चाहते हैं यानि राहुल गांधी वो उत्तर प्रधेस की अपनी परंपरिक सीट परिवार की एक मजबूत सीट रही है यहां से संजय गांधी भी राजीव गांधी भी सोनिया गांधी भी लड़ते रहे और जीतते रहे उस सीट को छोड़ करके आप चले गए वाइनाड केरल चले गए दक्षिन चले गए धुर धुर दक्षिन चले गए तो इस पर जवाब देते नहीं बना और ये कहकर के पतली गली से निकलने की कोशिश की कि देखिए ये भारती ये जनता पारिटी का कोश्चन है वह सवाल तो पूछेंगे आप अमें ठी छोड़ करके वाइनाड क्यों चले गए रहते यहीं लेकिन चुबता हुआ सवाल है और ऐसा सवाल है जिसका जवाब देते नहीं बन रहा है उत्तर प्रदेश तो कॉंग्रेस के लिए पूरी तरीके से बंजर भूमी बन चुका है विधान स सभा चुनाओ के आखड़े देख लीजिए कितना वोट शेर मिल रहा है सीट कितनी मिल रही हैं लोग सभा चुनाओ का देख लीजिए क्या हालत हो रखी है जितनी सीटों पर लड़ते हैं अधिकांश पर जमानते जब्त हो जाती हैं पिछली बार तो राइवरेली जीत चुके हैं तो इनके लिए उत्तर प्रदेश सुरक्षित नहीं है बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि 26 को वाइनाड में मतदान होने के बाद प्राहुल गांदी अमेठी से चुनाव लड़ सकते हैं नामिनेशन दाखिल कर सकते हैं लेकिन बहुत सारे जानकार हैं उनका कहना य यह है कि गांदी परिवार अब ऐसा कोई काम नहीं करेगा जो विधान सबा चुनाव में प्रियंका वाडरा को दाओं पर लगा करके होने गलती की थी जहां से उनको पूरी तरीके से प्राजित होने की आशंका हो वहां वो चुनाव लड़ेंगे ही नहीं इसलिए राय बर यह अपने आप में कपोल कल्पित लग रहा है वो अगर कोई सी दूसरी सीट पर जाकर के लड़ेंगे भी तो वो संभावत है अमेठी नहीं होगी और प्रियंका गांदी वाडरा भी चुनावी राजनीती में तभी कदम रखेंगी जब उनको लगेगा कि इस सीट से अगर मैं नामांकन भरूंगी और चुनाव लड़ूंगी तो यहां से जीत भी जाओंगी इस बार तो इस पर शर्त लग रही है कि कॉंग्रेस पारिटी 2014 में जो 44 सीटे मिली थी उसको वो उतनी सीट ले आएगी या उससे भी कम रह जाएगी क्योंकि यह अटकले ऐसे ही शुरू नहीं हुई हैं इन अटकल बाजियों की वजह यह है कि मामदाब एनरजी जो इंडी एलाइंस की ही एक घटक दल की नेता हैं उनना तो यह कह दिया था कि पूरे देश में कॉंग्रेस पारिटी 40 सीटे भी नहीं जीत रही है तो ऐसे में तो अब यह शर्त लगने लगी है कि कॉंग्रेस पारिटी 40 भी जीत जाएगी कि नहीं जीत जाएगी और इसके लिए कोई और जिम्मेदार नहीं है खुद रहुल गांदी जिम्मेदार हैं और उनके जो तोर तरीके हैं क्योंकि वो पतीत की पटकियों से हार से करारी शिकस्त से कोई सबक लेने को तैयार नहीं हैं वही वही बाते दोराते रहते हैं इसके अलावा जैसे उनकी सोच आगे बढ़ ही नहीं रही है और वो मतलब 53 साल की उमर में भी जैसे बाले काल को ही प्राप्त हैं बचकानी बाते करते हैं वही बाल सुलब जो है धरकते हैं उनकी वैसी ही टिपनिया है तो ना मीडिया seriously ले रहा है उनको ना देश के मतदाता उनको seriously ले रहे ना उनके जो घटक दल के नेता हैं इंडी एलाइंस के वो उनको अपना नेता मानने को तैयार हैं और कॉंग्रेस से तो लगातार बाहर जाने वालों की एक जैसे लाइन लगी हुई है आज भी मैं देख रहा था इनहीं के संसदी एक शेत्र वाइनाड के जो जिले के महा सचिव हैं वो पारिटी छोड़ करके और भारतिये जनता पारिटी में शामिल हो गए और रीजन उन्होंने क्या बताया कि मेरा एक्सिस ही नहीं है मैं राहुल गांदी से मिली नहीं पाता हूं और मैं उनसे अपने मन की बात अगर कहना चाहूं उनको कोई सलहा देना चाहूं तो मैं दे जी नहीं सकता हूं मैं वाइनाड के बारे में रिसर्च कर रहा था देख रहा था कि कि वहाँ चुनाव तो होने जा रहा है, और राहुल गांदी दूसरी बार वहाँ से चुनाव लड़ भी रहे हैं, तो पिछले पांच साल में इनकी वहाँ उपस्तिती कैसी रही है, इनका कामकाज कैसा रहा है, कहीं वही हाल तो नहीं है जो अमेठी में करके छोड़ रखा था गांदी नहरू परिवार ने, क्योंकि अमेठी वालों का भी तो यही दुखड़ा है, इसी लिए तो उनका महबंग हुआ है, कि इनके परिवार की कई पीडियों को उन्होंने जिता करके पार्लियमेंट में भेजा, और उनमें से राजीव गांदी तो बाकाइदा प्रधान मंत्री भी बने हैं, और लेकिन अमेठी के लिए इन्होंने कुछ नहीं किया, इसी तरीके से वाइनाड के लोगों का ये कहना है, कि साब यहाँ अभी भी हेल्थ की जो सुईधाएं हैं वो ना के बराबर हैं, कनेक्टिविटी यहाँ की अभी भी बाबा आदम के जमाने की है, चुकि यह वन छेत्र है, और यहाँ जंगली जानवर जो हैं, वो भी एक बड़ी समस्या बने हुए हैं, और परियेटा नस्तल भी है, लाखो परियेटक जो है, वो वाइनाड आते हैं, देश बर से आते हैं, और तो और वाइनाड में आज तक मेडिकल कॉलिज भी नहीं है, अगर कोई गंभीर बीमार पड़ जाता है, तो या तो मैसूर जाता है, या फिर बैंगलोरू जाता है, तो सवाल ये है के राहूल गांदी ने पिछले पांच साल में किया क्या है, और रात को नो बज़े से लेकर के सुबह छे बज़े तक, जो वहां का हाईवे है, वहां पर आवागमन बंद कर दिया जाता है, क्योंकि जो जंगली पशू हैं, जानवर हैं, वो वहां पर कई ऐ कैसी वारदाते अतीत में कर चुके हैं, जिनकी वज़े से, अचा वहां का जो मिजाज है, समीकरण है, वो एक्च्वल में कॉंग्रेस के पक्ष में जाते हैं, वहां के जो मुस्लिम हैं, जिनकी तादाद बताई जा रही है कि एक समय 30 परतिशत के आसपास थी, जो अब धर कर्मांतरन की वज़े से और कुछ और कारणों से 40 परतिशत से भी उपर चली गई है, 45 परतिशत के आसपास हो गई है, हिंदू वहां एक समय में 45 परतिशत के आसपास थे, जो घटकर के 35 परतिशत के आसपास रह गए हैं, इनमें भी 16 परतिशत के आसपास OBC है, आदिवास का एक बड़ा चंक जो है वो लेफ्ट की तरफ रहता है पर चुकि RSS बहुत लंबे समय से वहां काम कर रहा है और भजारों की संख्या में उसकी जो संसाएं हैं और शाखाएं हैं वो वहां पर काम कर रही हैं तो ये जो आदिवासी हैं ये बटे हैं OBC भी बटे हैं जो फॉक्ताद भी एक समय वाइनाड की बात मैं कर रहा हूं पूरे केरल की बात नहीं कर रहा हूं 31 परतिशत के आसपास थी जो अब घट करके 20 परतिशत रहे तो ये जो राहूल गांधी मीच में OBC की बात करते रहें मनीपूर की बात करते रहें इसके पीछे की उनकी मेंटि क्या थी उनको लगता था कि केरल में और भास तोर से वाइनाड में अगर भारतिये जनता पारिटी का कोई प्रतियाशी आ करके उनको चुनोती देता है तो जो ईसाई हैं जो ओवी सी हैं आदिवासी हैं वो उनकी तरफ ना जाने पाएं इसलिए मनीपूर मनीपूर ये पारल के बाहर भी चिलाते रहें इस बार जो ये कर रहे हैं पिछली बार भी इन्हों ने किया था इंडियन मुस्लिम लीग तो इनके साथ है ही लेकिन साथ में इन्हों ने जो पियाफ आई की पॉलिटिकल विंग है स्टिफ याई उसका भी ये समर्थन ले रहे हैं और ये बात प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने भी और ग्रह मंतरी अमित शाह ने भी अपने इंटरव्यूज में और अपनी जन सभाव में कही है अच्छा मुस्लिम जो हैं वो वहां के कारोबार पर पूरी तरीके से चाय हुए हैं और करीब करीब 75% के आसपास जो कारोबार है वो वह मुसलिम्स के हाथ में ही है और वहां की जो सड़कें हैं वो राहुल गांदी की जो भारत जुड़ो यात्रा है उसके पॉस्टरों से पटी पड़ी है किसी पॉस्टर में इनको बेटा लिखा गया है किसी में भाई लिखा गया है किसी में गरीबियों का हितेशी लिखा गया ह है इस बार जो एक्च्वल में मुकाबला है वो तरकोणी है पहले तो 2019 में तो राहुल गांदी का मुकाबला CPI के सुनीर से था और 2014 में यहां से कांग्रेस के शानावास जीते थे जिनको करीब वोने चार लाख वोट मिले थे और सत्यन जो CPI के थे उनको करीब करीब साड़े तीन लाख वोट मिले थे इस बार जो है राहुल गांदी के सामने बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्षे के सुरेंदरन जो जवरदस्त वक्ता माने जाते हैं वो खड़े हैं और डी राजा की जो पतनी है एनी राजा वो खड़ी हुई है और इस बार जिस तरीके से वाम पंथी दलों के बीच में भी कॉंग्रेस को लेकर के और राहुल गांदी की वहां की वहां की उमीदवारी को लेकर के नाराजगी रही है उसके चलते परधान मंतरी की ये टिपणी आई है किसाब 26 के बाद ये किसी और सुरक्षित सीट को भी तलाश करेंगे और ऐसा लगता है कि जैसे वाइनाड के साथ साथ इन लोगों ने बाहर भी अपनी पराजा स्विकार कर लिए है आज एक ब राहुल गांदी की दो सभाएं थी आज एक सतना में थी मद्यप्रदेश में और दूसरी फिर राची में थी जहां इनका जमावड़ा हो रहा है आज सारे इंडी एलाइंस के घटक दलों का वहाँ पर फिर से हेवन सोरेन की पतनी उधर अरविंद केजरिवाल की पतनी सुन राहुल गांदी को सतना में भी एक सभा को संबोदित करना था और फिर राची में भी जाना था इंडी एलाइंस के इस जमावड़े में जन सभा में संबोदित करना था आखरी टाइम पर जराम रमेश का ट्वीट आता है कि राहुल गांदी की तबियत खराब हो गई है और पहली भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे और जब दूसरी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे तब तो कभी इस तरह की खबरे नहीं आई कि उनकी तवियत खराब हो गई और वो चल नहीं पा रहे हैं, निकल नहीं पा रहे हैं, अचानक उनकी तवियत कैसे खराब हो गई, कु और इस से पता चलता है कि राहुल गांदी हो या गांदी नहरु परिवार है वो एक्च्वल में इस चुनाओ को भी कितना सीरियसली ले रहा है एक तरफ तो परधान मंतरी नरेंदर मौदी हैं अमित शाह हैं रोज तीन तीन रह लिया या रोड शो कर रहे हैं और कहां ये बि खराब बता करके तो ये शो करता है कि ये अभी से एक तरीके से अपनी पराज़स्विकार करके बैठ करें अभी के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट फसंद आ रहे हैं तो लाइक करें कमेंट करें वीडियो को शेयर भी कर है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बैल आइकोन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नौटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें बहुत बहुत धन्यवाद और आपका भी धन्यवाद सोनम जी एक और मित्र का बीच में कंट्रिव्यूशन आया था आपका भी बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। नमस्कर।